वो है हिंदू, वो हिंदू, ये मुसलमान।
तो इसमें क्या प्रॉब्लम है?
नहीं प्रॉब्लम है ना।
नमस्कार, मैं हूं संजीव श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं 4PM news network. सियासत चमकाने या वोट कबाड़ने के लिए आपने बहुत सारे हथकंडे राजनीतिक दलों की ओर से होते हुए देखे हैं, देख रहे हैं। कभी कहा जाता है कि हम कपड़े के रंगों से पहचानते हैं, कभी कहते हैं कि मुसलमान मंगलसूत्र छीन कर ले जाएंगे, कभी कहा जाता है कि मुसलमान भैंस खोल के ले जाएंगे। सुना यह भी जाता है नेताओं को कहते हुए कि बटोगे तो कटोगे। कभी नेता कहते हैं कि हिंदुस्तान में रहना है तो रामकृष्ण की जय कहना होगा। ये और ऐसे बहुत सारे घटनाक्रम, बहुत सारे जुमले, बहुत सारे दावे बार बार हो रहे हैं। और आलम यह है कि जो हिन्दू-मुस्लिम वैमनस्यता वो बढ़ते ही चली जा रही है और देश ऐसा लगता है कि ये जो सियासत है या सियासतदान है, देश का बेड़ा गर्क करने पर आमादा है। आपने ये सब सुना, देखा, लेकिन मैं आपको एक ऐसी खबर दिखाने जा रहा हूं। यदि आप शांति के पक्षधर हैं, यदि आप वो जो बड़ा पुराना हमारा है ना कि हिन्दू-मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में है, भाई भाई से मानने वाले हैं, और यदि आप सर्वधर्म समभाव पर विश्वास करते हैं तो निश्चित तौर पर ये जो मैं खबर आपको दिखाने जा रहा हूं, आपको बताने जा रहा हूं, इसको देखकर आप दांतों तले उंगलियां दबा लेंगे और सिर पीटते हुए यही कहेंगे, हे राम, ये हम कहां आकर खड़े हो गए। और खबर शुरू करने के पहले एक जिक्र और करूंगा, थोड़ा सा वो फिल्मों से जुड़ा जिक्र है। बॉलीवुड की एक बहुत चर्चित फिल्म थी। यदि आप थोड़ा भी शौक रखते हैं फिल्मों को लेकर या आप फिल्मों का शौक रखते हैं तो निश्चित तौर पर इस फिल्म को आपने देखा हो, ना देखा हो तो इसके बारे में सुना हो, क्योंकि एक बड़ा चर्चित सा सीन था उस फिल्म का। और आप ये जो फिल्म थी, नाम था क्रांतिवीर, और जो इसमें अभिनय करने वाले जो एक बहुत चर्चित और लोकप्रिय कलाकारों में गिने जाते हैं, शुमार किए जाते हैं, नाना पाटेकर। एक जो इस फिल्म में एक जगह है कहीं सांप्रदायिक वैमनस्यता फैलती है, दंगों जैसे हालात पैदा हो जाते हैं और कराते वही सियासतदान है जो फिल्म के भीतर कहानी है उसमें। और दंगों के बाद जब सिलसिला शुरू होता है तो एक जगह ऐसी भी आती है जहां ये सब हिन्दू-मुस्लिम आपस में भिड़े होते हैं, टकराए हुए होते हैं, तो नाना पाटेकर जाते हैं, एक शख्स को पकड़ते हैं, उसकी उंगली को तोड़ते हैं, पत्थर से फोड़ देते हैं, उसमें से खून निकल आता है और खून निकलता है और एक जो दूसरा घायल है,
ये ले, ये मुसलमान का खून, ये हिंदू का खून। बता इसमें मुसलमान का कौन सा, हिंदू का कौन सा?
उसका खून लेते हैं और दोनों का खून मिलाकर आपस में मिला देते हैं और फिर पूछते हैं लोगों से वहाँ जो लड़ रहे होते हैं कि अब बताओ इसमें कौन सा खून हिंदू का और कौन सा खून मुसलमान का है। बड़ा चर्चित सा वो एक दृश्य था जिसकी बड़ी चर्चाएँ हुई थी और वो फ़िल्म सराही भी गई थी। और फ़िल्म का ज़िक्र मैंने इसलिए किया कि जो मेरी खबर है, ये खबर भी कहीं ना कहीं उसी जो ये खून वाला मसला है वहीं से जुड़ी है कि बताओ हिंदू का खून कौन सा है, मुसलमान का खून कौन सा है। दरअसल मध्य प्रदेश के पन्ना जिला अस्पताल, जो सरकारी अस्पताल है, यहाँ से एक बड़ी खौफनाक तस्वीर, ऐसे ही जो चाहे बंटवारा हो या जो वैमनस्यता जो फैलाई जाती है हिंदू और मुस्लिमों में, उससे जुड़ी हुई निकली है। साफ़ दिखता है कि ये जो बंटवारे की राजनीति है, जो वैमनस्यता है, कितने अंदर तक लोगों के जहन में उतर गई है, ये जहर किस कदर फैल गया है, ये बयां करती है ये तस्वीर। दरअसल ये जो पन्ना का जिला अस्पताल है और इसमें जो ब्लड बैंक है, यहाँ एक मुलाजिम है। मुलाजिम फरमा रहे हैं, एक शख्स आया है दौड़ा दौड़ा, उसकी माँ बीमार है, सात दिनों से अस्पताल में भर्ती है, माँ को बचाना है, खून की आवश्यकता है। वो आता है, बताता है कि हुजूर हो गया है ब्लड का इंतज़ाम, खून का इंतज़ाम। जब वो सुनता है ये जो मुलाजिम को, तो शायद उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। और आप ये सुनेंगे देखेंगे तो आप भी दांतों तले उंगलियाँ निश्चित तौर पर दबाएँगे। मैंने कहा है, वो मुलाजिम कह रहा है उससे कि नहीं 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 हुजूर, आप जिस डोनर को लेके आए वो मुसलमान है और आपकी माँ हिंदू है, हिंदू को मुसलमान का खून नहीं चढ़ा पाएँगे। नहीं नहीं, आप सही सुन रहे हैं, वो कह रहा है मुलाजिम कि आपकी माँ हिंदू है और हम आपको जो मुसलमान डोनर है उसका खून नहीं चढ़ा पाएँगे। सुनिए, आप देखिए ये जो निर्लजता या जो एक वैमनस्यता का कैसा प्रमाण है जो झकझोर देगा आपको भी, आपका दिल भी हिल उठेगा कि सचमुच में हिंदुस्तान कहाँ आकर खड़ा हो गया है। देखिए सुनिए आप, फिर करूँगा आगे की बात।
किसी ने कहा है अभी कि इनका खून मुस्लिम का हिंदू को नहीं लगेगा?
हाँ हाँ हमने कहा वो है हिंदू, वो हिंदू, वो ये मुसलमान।
तो इससे क्या प्रॉब्लम है?
नहीं प्रॉब्लम है ना, एक बार में देखिए डोनर आते हैं यहाँ पर, हम लोगों की नौकरी के चक्कर होता है।
आप लिख के दे दीजिए कि किसी भी मुस्लिम का खून हिंदू को नहीं लगेगा।
हम्म। नहीं, मुस्लिम हिंदू से बात नहीं है, डोनर वाली बात है, हिंदू मुस्लिम से बात नहीं है।
तो डोनर डोनर जब देने।
देखा और सुना आपने, बड़ी निर्लजता से वो कह रहा है। वो जो शख्स है जिसकी माँ बीमार है वो पूछ रहा है कि ऐसा क्यों नहीं हो पाएगा, तो वो कह रहा है कि नहीं नहीं, हमें बड़ी कठिनाई होती है, दिक्कतें आती हैं, हम यदि ऐसा कुछ करते हैं तो। क्या दिक्कतें आती हैं, कौन सी दिक्कतें आती हैं, उसे वो स्पष्ट नहीं कर रहा है। वो पूछ रहा है वो जो शख्स है कि आप लिख कर दीजिए, देंगे हुजूर। लिख कर कैसे दे देगा, वो तो उसे वहाँ से चलता कर दे रहा है। और बड़ा शर्मनाक, बड़ा खौफनाक ऐसा दृश्य, ऐसा मंजर है जो सचमुच हिला रहा है।
कि हिंदू को मुसलमान का खून नहीं चढ़ेगा। अरे भाई, खून एक है, मैच कर गया है, वो खुश है, उसको उसकी मां को बचाना है। खैर, ये जो वैमनस्यता का बीज जो बोया गया था वो लगता है दरख्त बन चुका है, वृक्ष बन चुका है, और ऐसा वृक्ष बन चुका है कि ये मतलब समझ से परे है, अजीब है ये स्थिति है। हालांकि वृक्ष तो ऑक्सीजन दिया करता है, और ये जो एक खौफनाक वृक्ष क्या कहेंगे, बबूल के कांटों वाला जो चुभ रहा है, आपको घाव कर रहा है, आप पहले ही घायल हैं और गहरा घाव आपको कर रहा है, शायद वो दृश्य है। और ये जो हमने मालूमात की, हमने इसमें खोजबीन की तो निकल कर आया कि वो जो शख्स है कोई शर्मा है, और शर्मा को शर्म नहीं आ रही है, वो कह रहा है, बता रहा है। और ये जो पूरा घटनाक्रम जब सामने आया, हालांकि ये वीडियो थोड़ा पुराना बताया जा रहा है, कहा जा रहा है कि महीने भर या कुछ उससे अधिक पुराना है, लेकिन खबर है, बड़ी खबर है। मन नहीं माना, दिल अपने आप को रोक नहीं पाया कि भले ही पुराना है, लेकिन ये कि हिंदू को मुसलमान का खून नहीं चढ़ेगा। किस मोड़ पर आकर हिंदुस्तान खड़ा है, बात वही। और हमने इस पूरे मसले मामले में कोशिश की कि वहां के जो जिम्मेदार हैं उनसे बात की जाए, तो एक वहां के सीएमओ डॉक्टर एस के त्रिपाठी पन्ना जिला अस्पताल के, उनसे 4PM ने संपर्क साधा तो उन्होंने पल्ला झाड़ लिया। उन्होंने कहा वे तो अभी तबादला होके आए हैं, उन्हें ज्यादा मालूमात नहीं है, पता नहीं है। उनका कहना था कि आप डॉक्टर आलोक गुप्ता से बात कीजिए, वो सिविल सर्जन है और ये जो ब्लड बैंक है जिसका घटनाक्रम बताया जा रहा है उसके इंचार्ज भी हैं, उनसे बात कीजिए। तो हमने डॉक्टर आलोक गुप्ता को कई फोन लगाए, मैसेज छोड़ा, लेकिन ना तो उनका फोन पिक हुआ, ना उनका जो हमने इस समय जब वीडियो बनाए तब तक दो घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका है, ये खबर हमें मिले हुए, इंतजार किया नहीं आया, कोई जवाब नहीं आया, ना उन्होंने जो व्हाट्सएप किया उसका जवाब दिया, ना उन्होंने हमारे फोन कॉल को होने के बाद उठाया और ना कॉल बैक किया। और ये जो दृश्य और मंजर है ये निश्चित तौर पर तस्दीक यही कर रहा है कि ये जो वैमनस्यता, बंटवारे या जो एक नफरत की राजनीति है वो किस कदर फल फूल रही है। और इस खबर को जो एक वहां लोकल YouTube चैनल है पन्ना का, उसने ब्रेक किया था इस खबर को, उसी से हमें ये खबर मिली। और वो जो पत्रकार है अरविंद सिंह यादव, उससे भी हमने संपर्क साधा, 4PM ने उससे संपर्क किया तो उसने बताया कि ये खबर थोड़ी सी पुरानी है, लेकिन अभी हाल ही में बीते दो महीने, डेढ़ महीने, डेढ़ दो महीने के आसपास का कुछ वो बता रहे थे कि तब की खबर है, लेकिन शिकायत होने, तमाम इसको उजागर करने के बावजूद ना तो अस्पताल के जो जिम्मेदार अफसरान थे या डॉक्टर्स थे वो चेते, ना प्रशासन ने इसकी सुध ली। और मसला मामला वही है कि हिंदू और मुस्लिम चूँकि हिंदू को प्रोटेक्ट किए जाने की बात थी तो क्या क्यों कार्रवाई होगी, कैसे होगी? यदि एक ये कोई मुसलमान जो लैब टेक्नीशियन या जो मुलाजिम है वो होता तो अब तक तो वो नब गया होता। उसके खिलाफ जो कुछ एक्शन कितनी जल्दी हो सकता था, क्योंकि मध्य प्रदेश में भी भारतीय जनता पार्टी शासित मध्य प्रदेश है, राज है यहाँ पर, एक्शन और कार्रवाई हो गई होती, देर नहीं होती। और देश भर में यही स्थिति है, देखते हैं हम लोग बार बार। और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री digvijaysingh जो राज्यसभा में congress का प्रतिनिधित्व भी करते हैं, उन्होंने शनिवार को भोपाल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और प्रेस कॉन्फ्रेंस हालाँकि दूसरे विषय पर है। प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की है छतरपुर, जो पन्ना से लगा हुआ जिला है, वहाँ एक घटनाक्रम हुआ था वो पत्थरबाजी का, जो एक उनके पैगंबर मोहम्मद साहब जो हैं उनके खिलाफ जो टिप्पणी के बाद बवाल हुआ था, पत्थरबाजी हुई थी, तो उसे लेकर वहाँ एक मुस्लिम नेता की आलीशान कोठी को ढहा दिया गया था, बुलडोज कर दिया गया था, कई बुलडोजर लगे थे, उनकी कारों को कुचल डाला गया था। उसी घटनाक्रम को लेकर digvijaysingh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की है भोपाल में। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को करने का मकसद यह था कि वहाँ एक संयुक्त दल, अलग-अलग पार्टियों का दल, उसमें समाजवादी पार्टी, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, उसमें भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और तमाम दल थे, छह सात दल थे, कुछ एक रिटायर्ड लेबर जो अतिरिक्त लेबर कमिश्नर भी थे, इन सब का दल वहाँ गया हुआ था। और ये दल शुक्रवार को ही वो जो छतरपुर में उस पूरे घटनाक्रम की जाँच कर कर लौटा है। उस जाँच रिपोर्ट में यह बताया गया है कि जिस वो जो नेता की कोठी तोड़ी गई, उस परिवार के साथ पास पूरे प्रमाण थे, उन्हें ना कोई नोटिस दिया गया, ना कोई पूर्व से कोई सूचना दी गई, उनके पास में परमिशन होने के भी दावे इस रिपोर्ट में बताए गए हैं, किए गए हैं। और digvijaysingh ने तो यही कहा है कि ये जो छतरपुर का घटनाक्रम है, ये भी वही एक जो हिन्दू-मुस्लिम वैमनस्यता को उजागर करने वाला है कि यदि मुस्लिम हैं आप तो आपको कैसे जमींदोज कर दिया जाएगा, कैसे आपको तहस-नहस कर दिया जाएगा, आपके परिवार को सड़क पे ला दिया जाएगा, उसका प्रमाण उन्होंने बहुत सारे digvijaysingh ने पुराने घटनाक्रम मध्य प्रदेश के गिनाए। और साथ में यह भी बताया कि वे 2021 से ये बुलडोजर जो है न्याय, इसके खिलाफ इंदौर हाई कोर्ट में एक पिटीशन लगाई हुई है, उन्होंने लगा रखी है, लेकिन 21 से 24, 3 वर्ष हो गए हैं, वो पिटीशन कोई बहुत उसमें प्रगति नहीं हुई है। और digvijaysingh ने यही कहा है कि ये जो ताजा घटनाक्रम है छतरपुर वाला, इसकी जो रिपोर्ट है, इसे लेकर भी उन्होंने वो इंदौर हाई कोर्ट को एक अतिरिक्त सूचना दी थी। इसके बाद अब वो ये कह रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट एक्शन में है, 17 सितंबर को जो मामले की सुनवाई होना, उसमें छतरपुर बहुत अहम और बाकी भी बुलडोजर को लेकर जो एक सुप्रीम कोर्ट की पीठ बैठी हुई है, जो एक हाल ही में उसने अपना रुख रवैया स्पष्ट किया था और कहा था कि ये बुलडोजर का जो न्याय है ये ठीक नहीं है, मौखिक जो उसकी ओर से निकल कर आया था। तो 17 जो सितंबर आने वाली उस पर निगाह देश भर की है। दिग्विजय सिंह कहना है कि वे आग्रह करेंगे सुप्रीम कोर्ट से कि उनकी जो याचिकाएँ हैं यहाँ हैं उसको भी उसमें कहीं समाहित कर लिया जाए। और साथ साथ दिग्विजय सिंह ने कहा है कि जो पूरे का पूरा वो बेल्ट है, बुंदेलखंड का इलाका है, छतरपुर, पन्ना, टीकमगढ़, वो पूरे का पूरा बेल्ट, वहाँ भी कहीं ना कहीं वही कुछ दृश्य पैदा हो रहे हैं जैसा कि मालवा निमाड़ की धरती पर कहा जाता है, माना जाता है कि वो प्रयोगशाला है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की। वहाँ जो है एक अलग तरह की राजनीति होती है, एक नफरत का बीज बोया जाता है, बड़े आरोप रहे हैं। तो कहीं उसी तरह की राजनीति यहाँ हो रही है। और ये जो छतरपुर का कांड है ये उसी का प्रमाण है कि कैसे मुस्लिमों को भयभीत करना है, दहशत फैलाना है उनमें, उनको ये बतलाना है, दिखलाना है कि कुचल दिए जाओगे। और दिग्विजय सिंह ने जो ये पन्ना की घटना है ब्लड बैंक में जिसमें निकला है कि वो कह रहा है कि ये हिंदू का खून या मुसलमान का खून, हिंदू को मुसलमान का खून नहीं लग पाएगा, उसका भी कहीं जिक्र आज किया है और कहा है कि ये भी बड़ा चौंकाने वाला है, एक दिल को झकझोर देने वाला है कि यहाँ तक की राजनीति होने लगी है। ये सब ठीक नहीं है, इस पर एक्शन लेना होगा और बिना देर किए लेना होगा। जो ऐसी राजनीति कर रहे हैं कि खून में भी राजनीति, खून जो जान बचाने की बात है वहाँ राजनीति यदि होगी तो क्या कुछ होगा। और निश्चित तौर पर जो हम आप तक ये खबर पहुँचा रहे हैं कि ये जो बांटने की राजनीति है, शायद भारत को एक और 1947 की ओर ले जाने जैसे दृश्य बन रहे हैं। ऐसा एक बंटवारा जो आज तक हिंदुस्तान जिसने झेला था या जिन परिवारों के लोग उस दौर में हताहत हुए थे, गए थे, दो तीन चार पीढ़ियाँ हो चुकी हैं, गुजर गई हैं, वो एक लंबी, लंबा समय गुजर गया है, भूले नहीं है लोग। वो दंश कभी-कभी जो आपके परदादा थे, परदादा ने अपने बेटे को बताया, बेटे ने उसके बेटे को बताया, फिर वो अगली पीढ़ी को बताते चले आ रहे। तो वो जब जिक्र आता है और कभी-कभी हम देखते हैं फिल्मों में भी देखा जाता है, उस बंटवारे को हमने पूरा पढ़ा है, सब कुछ जो लिखा आपके इतिहास में दर्ज है चीजें, तो वैसे हालात यदि बना दीजिएगा तो क्या होगा, ये सोच सोच कर दहशत होती है, दिल दहलता है। इस वीडियो में इतना ही। हम फिर किसी नए विषय, किसी नई खबर के साथ आपके समक्ष हाजिर होंगे। और ये जो हमने आपको खबर दिखाई है, इससे जुड़ा कोई अपडेट होगा तो वो भी जरूर हम अपने 4PM के दर्शकों तक पहुंचाएँगे। हमारा अनुरोध होगा कि ये खबर आपको कैसी लगी और जो बंटवारे की राजनीति है ये कहाँ ले जा रहे हैं जो वोट की राजनीति करने वाले, इस पर अपना कमेंट हमारे वीडियो में जरूर कीजिएगा। हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी कीजिए और प्यार और स्नेह बनाए रखिए और देखते रहिए 4PM news network. धन्यवाद, नमस्कार।